दोस्तों, अगर आप लोग एक सिचुएशन को इमेजिन कीजिए कि आपने अपना सामर्थ्य, अपना ज्ञान, अपना सब कुछ अपने देश को दे दिया और बदले में आपके ऊपर इल्ज़ाम लगता है बिना किसी पुख्ता सबूत के कि आप देशद्रोही हैं, आपकी गिरफ्तारी की जाती है, आपको मानसिक प्रताड़ना दी जाती है और अंत में 20 से 25 साल के बाद आपको 50 लाख रुपए का मुआवजा दे दिया जाता है। कैसा फील होगा आप लोगों को? एक नॉर्मल इंसान के लिए तो ये सोचना भी बहुत बड़ी बात है, लेकिन एक इंसान ऐसा भी है जिसने इन सारी चीज़ों को फेस किया, अपनी शक्ति, अपना ज्ञान, अपना वक्त देश को दिया, देश के डेवलपमेंट को दिया और बदले में गिरफ्तारी मिली, देशद्रोह का इल्ज़ाम मिला बिना किसी पुख्ता सबूत के, और जब रिहा हुए तो अंत में 50 लाख रुपए का मुआवजा मिला। मैं बात कर रहा हूँ isro spy case के जो मुख्य थे nambi narayanan के बारे में, जिनकी फ़ोटो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रही है। निकल पड़ते हैं और जानते हैं isro spy case की कहानी। अगर पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, समय था उन्नीस सौ चौरानवे का। nambi narayanan के गिरफ्तारी का वारंट इश्यू हो चुका था। एक अफसर उन्हें गिरफ्तार करने आता है, एक पुलिस अफसर उन्हें गिरफ्तार करने आता है और कहता है वो बात जो बात nambi narayanan को आज भी याद है और उन्होंने कुछ साल पहले मीडिया से ये बात कही थी कि सर, मैं अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ और अगर आपके निर्दोष होने का दावा सही साबित होगा तो आप मुझे अपनी चप्पल से मारिएगा। ये उस पुलिस ऑफिसर ने कहा था जो पुलिस ऑफिसर गिरफ्तार करने आया था nambi narayanan को। अब आगे देखते हैं कि कहानी क्या थी। कहानी ये थी दोस्तों कि वर्ष था उन्नीस सौ चौरानवे का। nambi narayanan की एक सहयोगी थी जो उस प्रोजेक्ट में उनके साथ काम कर रही थी, जिनका नाम था mariam rasheeda और ये मालदीव्स की रहने वाली थी। nambi narayanan और mariam rasheeda पर इल्ज़ाम लगता है कि इन्होंने cryogenic engine एक टेक्नोलॉजी है, उसकी ब्लूप्रिंट पाकिस्तान मतलब कि हमारे पड़ोसी देश को बेची है। हालांकि इसका कोई सबूत नहीं रहता है, मगर एक अटकलों के आधार पर इन दोनों लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है और इन दोनों लोगों की गिरफ्तारी होती है। इनके साथ साथ और भी बहुत सारे लोगों की गिरफ्तारी होती है जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात करेंगे कि ये cryogenic engine होता क्या है जिसका ब्लूप्रिंट भेजने का, बेचने का इल्ज़ाम लगा था। दोस्तों, क्रायो जो शब्द है वो क्रायोस से मिलकर बना है और जिसका मतलब होता है बर्फ जैसा बिल्कुल ठंडा।
ठीक है। और इसका प्रयोग, ये जो क्रायोजेनिक तकनीक है, ये जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी है, इसका प्रयोग हम लोग मेनली रॉकेट में करते हैं, हमारे देश के साइंटिस्ट। ठीक है, जहां पर ये जो ईंधन होते हैं उनको क्रायोजेनिक तकनीक से तरल अवस्था में प्राप्त कर लिया जाता है। मतलब कि जो ईंधन होते हैं रॉकेट उड़ाने के लिए, उसमें हम लोग क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर कर उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं और इस टेक्नोलॉजी से हम लिक्विड हाइड्रोजन एवं लिक्विड ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं। इस टेक्नोलॉजी में बेहद कम तापमान करने का विज्ञान क्रायोजेनिक्स कहलाता है। मतलब कि जीरो से लेकर जीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर minus two fifty three degree Celsius तक की जो तापमान होती है उसे हम लोग कहते हैं क्रायोजेनिक्स। ठीक है, और cryogenic engine में अत्यंत ठंडी वाष्पीकृत गैसों को ईंधन और ऑक्सीकारक के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इससे फ़ायदा क्या होता है कि ठोस ईंधन की अपेक्षा ये कई गुना अधिक शक्तिशाली होते हैं और रॉकेट को बूस्ट देते हैं। विशेषकर लंबी दूरी और भारी रॉकेटों के लिए ये तकनीक आवश्यक है। ठीक है, और इसी तकनीक को बेचने का या शेयर करने का इल्ज़ाम लगता है nambi narayanan पर और उनकी सहयोगी mariam rasheeda पर पाकिस्तान से। तिरुवनंतपुरम में इसरो के टॉप वैज्ञानिक और क्रायोजेनिक प्रोजेक्ट के डायरेक्टर नारायणन, नारायणन समेत दो वैज्ञानिकों d sasikumaran, ये जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, और डेप्यूटी डायरेक्टर के चंद्रशेखर को अरेस्ट किया गया उन्नीस सौ चौरानवे में, बता रहा हूं। ठीक है, और इसके अलावा रूसी स्पेस एजेंसी का एक भारतीय प्रतिनिधि एस के शर्मा, एक लेबर कॉन्ट्रैक्टर और राशिदा की मालदीव की दोस्त फौजिया हसन को भी गिरफ्तार किया गया इस केस में। फिर दोस्तों वक्त आता है दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे का। ठीक है, ये केस हैंडओवर कर दिया जाता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को। ठीक है, फिर दोस्तों समय आता है जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे का। सीबीआई को इस केस में कोई भी पुख्ता सबूत नहीं मिलते हैं कि nambi narayanan ने या उनके साथियों ने पाकिस्तान के साथ किसी भी तरह की कोई भी शेयरिंग की है cryogenic engine प्रोजेक्ट की। ठीक है, और इसी तर्ज पर इसरो के दो वैज्ञानिक और बिजनेसमैन को बेल पर रिहा कर दिया गया, मगर वो जो मालदीव्स के दो नागरिक थे mariam rasheeda और उनकी दोस्त, उनको बेल नहीं मिलती है। ठीक है, फिर आता है दोस्तों मई उन्नीस सौ छियानवे का सुप्रीम कोर्ट से सारे के सारे आरोपी जो कि इस केस में गिरफ्तार होते हैं, स्पाई केस में, उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, उन्हें जमानत मिल जाती है। मगर उसी दौरान केरला में नई सरकार आती है, Communist Party of India Marxist की, सीएम सीपीएम की, और सीपीएम की सरकार चाहती है कि ये कि ये जांच फिर से शुरू किया जाए। मगर मई उन्नीस सौ अंठानवे में सुप्रीम कोर्ट ने केरल सरकार द्वारा इस मामले की फिर से जांच के आदेश को खारिज कर दिया। ठीक है, फिर दोस्तों वक्त आता है उन्नीस सौ निन्यानवे का। नारायणन ने मुआवजे के लिए याचिका दाखिल की और 2001 में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने केरल सरकार को क्षतिपूर्ति का आदेश दिया, मगर केरल की सरकार ने इस आदेश को चुनौती दे दी कोर्ट में। भाई सिंपल सी बात है, आपने एक इंसान को गिरफ्तार किया, आपके पास पुख्ता सबूत नहीं थे, देशद्रोह का इल्ज़ाम लगाया, सब कुछ किया, तो वो तो अपना मुआवजा मांगेगा ही ना, कंपनसेशन मनी तो मांगेगा। फिर दोस्तों वक्त आता है सितंबर 2012 का। ठीक है, केरला हाई कोर्ट सीधे कहती है केरला की सरकार को कि आपको मुआवजा देना पड़ेगा nambi narayanan को। ठीक है, कम से कम 10 लाख रुपए। फिर दोस्तों वक्त आता है अप्रैल 2017, nambi narayanan पहुंचते हैं सुप्रीम कोर्ट। किसके खिलाफ? उन पुलिस अधिकारियों पर सुनवाई शुरू हो जिन्होंने वैज्ञानिक को गलत तरीके से केस में फंसाया था, क्योंकि nambi narayanan का यह मानना था कि उन्हें इस केस में फंसाया गया है, और जैसा कि सीबीआई को पुख्ता सबूत नहीं मिले तो इस बात की पुष्टि हो गई कि किसी ना किसी ने कोई कंट्रोवर्सी कर कर इन्हें फंसाया गया। तो nambi narayanan अप्रैल 2017 में सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और मांग करते हैं कि उन पुलिस अफसरों के खिलाफ केस चलाया जाए जिन्होंने मुझे गलत तरीके से फंसाया है। और नारायणन ने केरल हाईकोर्ट के उस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का रुख किया जिसमें कहा गया कि पूर्व डीजीपी और पुलिस के दो सेवानिवृत्त अधीक्षकों के के जोशुआ और एस विजयन के खिलाफ किसी भी कार्रवाई की ज़रूरत नहीं है। असल में केरला हाई कोर्ट ने कहा कि इनके ऊपर कार्रवाई की ज़रूरत नहीं है, मगर nambi narayanan चाहते थे कि इन ऑफिसर्स पे कार्रवाई हो क्योंकि इन लोगों ने ही कंट्रोवर्सी कर कर उन्हें फंसाया है।
और उसके बाद 14 सितंबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने उत्पीड़न का शिकार हुए इसरो वैज्ञानिक नारायणन को 50 लाख रुपए का मुआवजा देने का आदेश दिया और कोर्ट ने यह भी कहा कि इस मामले में एक जुडिशियल जांच का भी रोल हो, मतलब कि एक जुडिशियल जांच भी होनी चाहिए। तो ये थी पूरी की पूरी कहानी isro spy case की, जिसमें कि एक साइंटिस्ट को फंसाया गया कि उन्होंने पाकिस्तान को cryogenic engine का ब्लूप्रिंट बेचा है। कई सारे लोगों की गिरफ्तारी हुई, सीबीआई को कोई सबूत नहीं मिले, बाहर आ गए, मुआवजा मिला। मगर दोस्तों मेरा मानना है कि कभी-कभी जो दिखता है वो ऐसा वो होता नहीं है, ठीक है। 1994 में जब nambi narayanan की गिरफ्तारी हुई तो सबने इन्हें गलत माना होगा, ऑलमोस्ट सबने इन्हें गलत माना होगा, मगर ऐसा होता नहीं है, क्योंकि अगर कहीं से भी nambi narayanan ने ये चीज़ की होती तो कोई ना कोई सबूत ज़रूर मिलता। अब आने वाली मूवी में जिसमें कि आर माधवन इनका रोल प्ले कर रहे हैं, और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो उम्मीद है मेरा ये छोटा सा isro spy case का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। Wish you all a very good luck, take care, good bye. दोस्तों अगर।